आज मैं शेयर कर रही हूँ दो उबले हुए आलू से बने ऐसे क्रिस्पी टेस्टी नाश्ते की recipe जिसे आप मुश्किल से 10 मिनट में बना के रेडी कर सकते हैं। और ये ऐसा नाश्ता है जिसे आप छोटी मोटी पार्टी में भी बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इस टेस्टी नाश्ते को बनाने के लिए गैस पर रखेंगे एक छोटा सा पैन और उसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच के करीब तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा, तीखे के लिए हरी मिर्च डाल रही हूँ तीन से चार। आपको जितना तीखा पसंद है उसके हिसाब से आप यहाँ हरी मिर्च डालें। जैसे ही हरी मिर्च थोड़ा सा भुन जाएगा, इसमें मैं डाल दूँगी एक मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरीके से रफली चॉप करके। गैस का फ्लेम मीडियम करते हुए प्याज को बस हम आधे मिनट के लिए भून लेंगे। प्याज को हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, जैसे ही प्याज सॉफ्ट हो जाए गैस को बंद कर देंगे। तो देखिए इतना जब प्याज सॉफ्ट हो जाए तो तुरंत ही गैस को बंद कर दें। इससे ज़्यादा हमें प्याज को बिल्कुल भी नहीं भूनना है। इतना भूनने में आपको बस आधे मिनट का ही समय लगेगा। अब एक बाउल में मैं यहाँ आलू को मैश कर ली हूँ। मैं यहाँ दो बड़े साइज़ के आलू को उबाल के अच्छे तरीके से मैश कर ली हूँ। याद रहे कि आलू को मैश करते समय आलू में ज़्यादा गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। अब जो हम प्याज और हरी मिर्च को भून के रखे हुए थे, बस इस स्टेज पे हम डाल देंगे। फ्लेवर के लिए डाल रही हूँ हरा धनिया के पत्तियाँ, टेस्ट का अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। और नमक डालने के बाद अब मैं यहाँ डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच के करीब लाल मिर्च। मैं यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल कर रही हूँ, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। आप चाहें तो इस स्टेज पे गरम मसाला भी डाल सकते हैं। बस इन सभी चीज़ों को डालने के बाद इन आलू को अच्छे तरीके से हम मिक्स कर देंगे। अब एक मिक्सर जार में डाल रही हूँ एक कप के करीब पोहा। आप कोई भी पोहा का इस्तेमाल कर सकते हैं, ज़्यादा पतला पोहा का इस्तेमाल ना करें। बस पल्स मोड में करते हुए पोहा को इस तरीके से दरदरा पीस लेंगे। अगर आप पोहा इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो आप इस स्टेज पे कॉर्नफ्लेक्स इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर ब्रेड क्रम्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं एक बाउल में ले रही हूँ दो चम्मच के करीब मैदा, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा पानी डालते हुए इसका थोड़ा सा गाढ़ा स्लरी बना के हम रेडी कर लेंगे। आप चाहें तो मैदा ले लें या फिर गेहूँ का आटा ले सकते हैं या फिर बेसन ले सकते हैं। हाथों में थोड़ा सा तेल लगाते हुए आलू का मिश्रण ले लेंगे थोड़ा सा और इस तरीके से इसे थोड़ा सा फैला लेंगे। बीच में मैं डाल रही हूँ चीज़ क्यूब्स को इस तरीके से लंबे स्लाइस में काट के। ये पूरे तरीके से ऑप्शनल है, अगर आपको खाना पसंद है तो चीज़ क्यूब्स ज़रूर डालें, अगर नहीं खाना है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। इस तरीके से लंबे से एक रोल बना लेंगे और हाथों से इस तरीके से घुमाते हुए इसको अच्छा सा एक शेप दे देंगे। तरीके से सभी को बना के रेडी कर लेंगे। जब सारे बन जाए तो अब हम मैदे के स्लरी में इस तरीके से इसे डिप करेंगे। याद रहे कि इसे अच्छे तरीके से डिप कीजिएगा और डिप करने के बाद हाथों से इसे उठा ले। इसे कोशिश कीजिए कि हाथ से ही उठा के डालें ताकि मैदा का स्लरी ज़्यादा इस चूड़ा में ना आए। तो अब बस इस तरीके से चूड़ा जो हम बनाए हुए थे इसका ब्रेड क्रम्स उसी में इसको अच्छे तरीके से लपेट लेंगे। जैसे कि मैं आपको ऑप्शन दी हूँ कि आप चाहें तो इसे पोहा से बना लें या फिर उससे बना सकते हैं, कॉर्नफ्लेक्स से बना सकते हैं या फिर आपको ब्रेड क्रम्स खाना पसंद है तो उससे भी इस नाश्ते को बना के रेडी कर सकते हैं। सभी को इसी तरीके से चूड़ा के क्रम्स में मैं लपेट ली हूँ। अब इसे फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए एकदम तेल अच्छे तरीके से गर्म होना चाहिए और इसे हम फ्राई भी करेंगे तो हाई फ्लेम पे ही हम इसे फ्राई करेंगे। याद रहे कि इसे फ्राई करते समय तेल एकदम अच्छे तरीके से गर्म होना चाहिए और गैस का फ्लेम एकदम हाई होना चाहिए।
तेल अगर थोड़ा सा भी।
ठंडा होगा तो ये तेल में जाते ही पूरा बिखर जाएगा, तो इस बात का आप ध्यान रखिए। जैसे ही आप इसे तेल में डालिएगा अपने मतलब फटाफट से ये जो हम पोहा डाले हुए हैं ना, पोहा फटाफट से पक जाता है।
इसे फ्राई करने में मुश्किल से आपको दो से तीन मिनट का ही समय लगेगा। तो बस इसे उलट पुलट करते हुए गोल्डन ब्राउन कलर जब भी हो जाए तो बस हम इसे निकाल लेंगे। हम इसे पोहा से बनाते हैं तो इसका लुक भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो आपको जैसे भी पसंद हो आप उस तरीके से बना के इसे रेडी कर सकते हैं। देखिए अभी सारे पक चुके हैं तो बस इसे थोड़ा सा इस तरीके से करते हुए मैं इन सभी को प्लेट में निकाल लूँगी।
अगर आप।
इस नाश्ते को छोटी मोटी पार्टी में भी बनाते हैं तो किसी को भी पता नहीं चलेगा कि आप इसे केवल आलू से बनाए हैं और बहुत टेस्टी ये नाश्ता बन के भी रेडी होता है। तो देखिए अंदर के चीज़ क्यूब्स भी मैं दिखा देती हूँ। देखिए अच्छे तरीके से ये मेल्ट हो चुका है। तो recipe अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिएगा और एक बार ज़रूर बनाइएगा, बच्चे से लेकर बड़े तक सभी को बहुत पसंद आएगा।